Hello aspirants, welcome to electrical white boards. कैसे हैं आप लोग? I hope सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, हाजिर हैं हम नई वीडियो के साथ जो कि है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि बहुत कंफ्यूजन है सबको कि UPPCL JE का सिलेबस क्या है। लास्ट टू ईयर से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट पेपर वो पूछ रहा है, जैसा पैटर्न फॉलो करता था, मशीन पावर सिस्टम से पूरा पेपर डिज़ाइन करता था, बट लास्ट टू जो वैकेंसी है उसकी ऐसा नहीं हो रहा है। तो अभी जो पैटर्न है, जो सिलेबस है, वो हम बात करते हैं कि हमने डिज़ाइन कैसे किया है। तो the syllabus is based on UP diploma new syllabus, क्योंकि यूपी के अंदर जो है, जो डिप्लोमा होता है पॉलिटेक्निक, उसमें सिलेबस चेंज हुआ है और उसी के अकॉर्डिंग UPPCL ने इस बार PLC SCADA के क्वेश्चंस डाले, क्योंकि वो डिप्लोमा में ऐड हुए डिप्लोमा के सिलेबस में। और हम यहाँ पे लास्ट ईयर UPPCL JE के अकॉर्डिंग भी सिलेबस डिज़ाइन किया है, एक एक पॉइंट को यहाँ पे हमने मेंशन किया है। तो ये है डिटेल्ड सिलेबस UPPCL JE का। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कर दीजिए यार, क्योंकि काफ़ी मेहनत से वीडियो बनाई है। एंड आप UPPCL से रिलेटेड कोई भी अपडेट चाहते हैं या प्रीवियस ईयर चाहते हैं आप डिप्लोमा से रिलेटेड electrical का, तो प्लेलिस्ट में जाके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले है कि UPPCL JE electrical new syllabus है, एग्जाम पैटर्न और सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। सिलेक्शन प्रोसेस बहुत सिंपल है। Selection process will be based on written test only, केवल आपको रिटन टेस्ट देना है। Candidate who obtain less than thirty percent marks will be rejected for further process of selection. Obviously thirty percent marks से नीचे आपके अगर आएंगे तो वैसे भी कुछ नहीं होने वाला है। Candidate will be called for DV. कितने कैंडिडेट DV के लिए बुलाए जाएंगे? Two number of two times of vacancy, मतलब जितनी वैकेंसी है उसके दो गुना बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए जाएंगे। बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की। तो टोटल टाइम जो है वो थ्री आवर्स है एंड टोटल मार्क्स हैं जो आपके वो टू हंड्रेड मार्क्स हैं एंड टोटल क्वेश्चंस टू हंड्रेड हैं। फर्स्ट पार्ट है टेक्निकल नॉलेज electrical, जिसमें वन फिफ्टी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे डिप्लोमा लेवल इंजीनियरिंग के। सेकंड पार्ट है रीजनिंग, बीस नंबर की पूछी जाएगी, बीस क्वेश्चन। एंड थर्ड पार्ट जो है वो जनरल नॉलेज या जनरल अवेयरनेस, बीस क्वेश्चन बीस नंबर के। And fourth part is general Hindi which is ten question ten marks. तो uh, मतलब टेक्निकल वन फिफ्टी एंड फिफ्टी का नॉन टेक्ट ओवरऑल मिला है। तो इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है, वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग होती है, मीन्स कि आपको अगर एक क्वेश्चन गलत होता है तो पॉइंट टू फाइव मार्क्स आपके काट लिए जाएंगे। सिलेबस इन शॉर्ट की बात करते हैं। शॉर्ट में हमने जो सिलेबस डिज़ाइन किया है तो उसके अकॉर्डिंग पार्ट वन जो है वो है टेक्निकल नॉलेज यानी कि electrical का। इसमें पूछा जाएगा मैथमेटिक्स। इसमें मैथमेटिक्स इसलिए ऐड किया क्योंकि एक दो क्वेश्चन लाप्लास ट्रांसफॉर्म से पूछे गए थे प्रीवियस ईयर में। हालांकि एक दो क्वेश्चन है, ज़्यादा वेटेज नहीं है, तो इतना सीरियस इसको नहीं लेना है मैथमेटिक्स को। यहाँ पे टेक्निकल मैथमेटिक्स की बात हो रही है। सेकंड जो है वो है बेसिक ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, क्योंकि बेसिक कंप्यूटर के क्वेश्चन पूछे गए थे इसलिए इसको सिलेबस में ऐड किया है। Third one is PLC, micro controller and SCADA. आप जानते हैं काफ़ी फेमस हो गया है ये, क्योंकि ये क्वेश्चन आए थे इससे रिलेटेड।
फोर्थ है बेसिक electrical इंजीनियरिंग, जिसको बी डबल ई बोलते हैं, all of you are familiar. And four, fifth है हमारा एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स। एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में डिटेल में भी बात करेंगे सिलेबस में। तो सिक्स्थ है हमारा डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स आएगा, इसमें electrical instrumentation and measurement, measurement से क्वेश्चन आते हैं। एंड then है electrical and electronics engineering materials, मतलब ट्रिपल ई एम जो एक सब्जेक्ट था डिप्लोमा में, तो इंजीनियरिंग मटेरियल से क्वेश्चन आएंगे। फिर है electrical मशीन्स वन, जिसमें डीसी मशीन एंड ट्रांसफार्मर होता है। electrical मशीन्स टू, जिसमें हमारा three phase induction motor, synchronous machines and आपका सिंगल फेज मशीन्स भी हम इसमें कवर कर सकते हैं। फिर आया कंट्रोल ऑफ electrical मशीन्स, इससे एक दो क्वेश्चन आएगा। पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से क्वेश्चन आ जाते हैं, जनरली चार से पाँच क्वेश्चन पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से आते हैं, थायरिस्टर वगैरह से। फिर है electrical design, drawing and estimating, जिससे इस बार जो सिलेबस में ऐड हुआ है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सिंबल्स पूछे गए थे एंड ड्राइंग से रिलेटेड क्वेश्चन थे। Electrical design, drawing and estimating two, ये हम डिटेल में सिलेबस में बात करेंगे कि इसमें डिटेल में पढ़ना क्या है। फिर है एनर्जी कंजर्वेशन, इससे एक दो क्वेश्चन पूछा जाएगा। पावर प्लांट इंजीनियरिंग इंपॉर्टेंट है। फिर है transmission and distribution of electrical power. फिर है switch gear and protection, then renewable source of energy. फिर है electrical traction and utilization of electrical energy, काफ़ी इंपॉर्टेंट है यू डबल ई। और फिर तो पता ही आपको रीजनिंग है, general knowledge, awareness, current affairs और जो हिंदी है, ठीक है। ये है सिलेबस इन शॉर्ट। अब सिलेबस इन डिटेल की बात कर लेते हैं। तो मैथमेटिक्स में सिर्फ लाप्लास ट्रांसफॉर्म, क्योंकि एक दो क्वेश्चन पूछा गया था। बात करते हैं बेसिक ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तो इसमें introduction of computer and peripheral, जैसे कि क्या होता है इससे related component of computer, type of computer, CPU, RAM, ROM, ये सब, मोडेम, सीवी, डीवीडी, इनसे रिलेटेड। फिर है operation system and application software, तो इसमें system software, application software, virtual software, ये सब है सॉफ्टवेयर से रिलेटेड और इसका एप्लीकेशन एंड एंटीवायरस। इससे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन-कौन सी कंपनीज एंटीवायरस मैन्युफैक्चर करती हैं, जैसे कि अवास्ट, कैस्पर्स, ये सब, इनके नाम थोड़े पता होने चाहिए। फिर है word processing, spreadsheet and presentation, तो इससे एक दो क्वेश्चन है, गूगल ड्राइव, गूगल शीट, इन सब के बारे में। इंटरनेट इंपॉर्टेंट है, इससे लैन वैन, इनसे क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो ये है basic of computer. You can take screenshot, screenshot for detail syllabus. And फिर है PLC micro controller and SCADA, इसमें इंट्रोडक्शन है इसका और इसमें पढ़ सकते हैं concept of PLC, building blocks, ये सब है, आर्किटेक्चर डिटेल पीएलसी की, ठीक है। और पी पीएलसी मैन्युफैक्चरर कौन है ये भी ज़रूरी है क्योंकि पूछा था। इंस्ट्रक्शन सेट हैं इसके, बेसिक इंस्ट्रक्शन हैं, काउंटर, टाइमर्स, काउंटर, ये सब है। तो ये बेसिक हो गया, बेसिक ही पढ़ना है, डीप में नहीं जाना है इसका।
देन है micro controller series M C S assembly language programming, ये है, ठीक है। और स्काडा टेक्नोलॉजी की बात करें तो इंट्रोडक्शन, रोल ऑफ स्काडा, ये सब कहाँ पे यूज़ होता है ये पूछा जाता है। Basic electrical engineering B double E, तो overview of D C circuit, जैसे कि definition of basic terms, E M F, potential difference, Ohm's law, factor affecting resistor, capacitance, ठीक है, सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन जो हम सर्किट सॉल्व करते हैं कि सीरीज ओवरऑल रेजिस्टेंस कितना हुआ, application of Kirchhoff's law, current law, मतलब के वी एल के सी एल करना है आपको, ठीक है। Star delta connection and their conversion, मतलब स्टार डेल्टा की कनेक्शन और स्टार से डेल्टा, डेल्टा स्टार कैसे करना है। डीसी सर्किट थ्योरम से बात करते हैं, superposition, superposition principle, maximum power transfer theorem, M P T, M P P T, Thevenin's theorem, Norton theorem, application of network theorem in solving DC circuit, मतलब डीसी सर्किट दिए जाएंगे और उसमें थ्योरम से के अकॉर्डिंग, इन थ्योरम के द्वारा, इन थ्योरम की हेल्प से न्यूमेरिकल सॉल्व करना। फिर वोल्टेज एंड करंट सोर्स की बात करें तो concept of voltage source, symbol, ये सब, कॉन्सेप्ट ऑफ करंट सोर्स, उसका symbol, characteristics and all, and then फिर conversion of voltage source and current source, तो इनका कन्वर्जन कैसे करते हैं, वोल्टेज सोर्स को करंट सोर्स में और करंट सोर्स को वोल्टेज सोर्स में, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की बात करते हैं, मैग्नेटिज्म में तो concept of electromagnetic field produced by flow of electric current, then M M F, flux, reluctance, permeability, analogy between electrical and magnetic circuit, मतलब किसी चीज़ को इलेक्ट्रिक सर्किट में ये बोलते हैं तो मैग्नेटिक सर्किट में क्या बोलेंगे, comparison. Faraday's law of electromagnetic induction, principle of self and mutual inductance, इससे क्वेश्चन आ जाता है। Concept of current growth, decay and time constant, time constant important है, आर एल सर्किट हो या आर सी सर्किट हो। Energy store in inductor, series parallel मतलब half L I square energy store, series parallel combination of inductor. Batteries की बात करें तो basic idea of primary and secondary cells, construction working principle and application of lead acid, nickel cadmium silver oxide batteries and their charging method, it's important, charging method of lead acid battery. Lead acid battery का दूसरा नाम एक्यूमुलेटर भी है। Care and maintenance of lead acid battery, series and parallel connection of batteries, general ideas of solar cell, this kind of things. And फिर बात करते हैं एसी फंडामेंटल की, तो concept of alternating quantities, difference between AC and DC, concept of cycle frequency, time period, instantaneous value, average value, RMS value, maximum value, form factor, peak factor, ये इंपॉर्टेंट है, फॉर्म फैक्टर, पीक फैक्टर, ये सब आरएमएस, इनसे क्वेश्चन आता है। Representation of sinusoidal quantities by phasor diagram, phasor से भी एक दो क्वेश्चन आ जाता है। अगर वो एसी में जाएगा तो मोस्ट प्रोबेबल चांस है form factor, peak factor, RMS value, maximum value, इनसे क्वेश्चन ज़रूर रेज करेगा। अब बात करते हैं आगे, तो इसमें होगा हमारा, अच्छा ये तो ओवरव्यू ऑफ ये हो गया, ठीक है।
एसी फंडामेंटल्स के आगे की बात करते हैं हम, तो आगे इसमें होगा हमारा एसी फंडामेंटल्स में ये, हाँ, concept of inductive and capacitive reactance, XL XC से related, alternating voltage apply to resistance and inductance in series, फिर alternating voltage apply to resistance and capacitance in series मतलब RC circuit, introduction to series and parallel resonance, resonance important है, power in pure resistance, inductance, capacitance, power in RLC circuit, power factor important है, active reactive power and their significance, definition and significance of power factor important thing, definition of conductance, susceptance, admittance, impedance and their unit, ये भी पूछा जा सकता है। इंट्रोडक्शन ऑफ पॉलीफेज, ये हो गया थ्री फेज का, तो थ्री फेज में इंट्रोडक्शन ऑफ पॉलीफेज, क्योंकि लास्ट से लास्ट ईयर थ्री फेज से काफ़ी क्वेश्चन आए थे एक शिफ्ट में। एडवांटेज ऑफ पॉलीफेज सिस्टम और इसमें relation between line and phase voltage, हाँ ये इंपॉर्टेंट है। Current of star delta connection and their phasor diagram, और power in polyphase circuit, root three V L I L cos phi, ये वाला। Various type of power plants है, brief explanation of power generation practice in thermal, hydro, nuclear power and their comparative studies को आगे भी अभी मेंशन करेंगे हम। और अब बात करते हैं एनालॉग की, तो एनालॉग में है सेमीकंडक्टर डायोड्स, जिसमें पी एन जंक्शन है, mechanism of current flow and P N junction diode, drift and diffusion current, depletion layer, potential barrier, effect of forward and reverse biasing in P N junction, ये है ideal diode, semiconductor diode, static and dynamic resistance, ठीक है। Use of diode as half wave and full wave rectifier, ये अच्छा है टॉपिक रेक्टिफायर का। Relation between DC output, AC output voltage and efficiency of rectifier, इनका कंपैरेटिव स्टडी पढ़ लेंगे हम रेक्टिफायर्स की, कैसे, जैसे कि use of half wave and full wave and जो हमारा फुल वेव में ब्रिज रेक्टिफायर, इनका कंपैरेटिव कि किसमें कितनी वोल्टेज कितनी एफिशिएंसी है। Concept of ripple factor, concept of ripples, filter circuit, shunt capacitor, series inductor and pi filters, ये सब। Diode rating specification, various type of diode such as, हाँ, zener diode, varactor diode, Schottky, lighting diode, tunnel diode, photo diode, their working characteristics and application diode से रिलेटेड ये है। अब बात करते हैं जेनर डायोड, हाँ जेनर डायोड इंपॉर्टेंट है और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स भी, and use of zener diode for voltage stabilization. फिर है बीजेटी, तो बीजेटी में concept of junction transistor, PNP, NPN, ये सब ट्रांजिस्टर, और फिर ये कॉमन बेस, कॉमन अमीटर, ये सब, ये इंपॉर्टेंट है। ट्रांजिस्टर बाइसिंग में कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं, जैसे कि ट्रांजिस्टर बाइसिंग, इसकी नीड है ना, ऑपरेशन पॉइंट, ये सब। और वैसे तो इससे इतना ट्रांजिस्टर बाइसिंग से काफ़ी कम चांस है क्वेश्चन रेज होने करने का, बट स्टिल। और ये है सिंगल स्टेज ट्रांस ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर, ठीक है, एम्पलीफायर से एक दो क्वेश्चन आ जाएगा। ये आपके सामने है concept of AC and DC load line, load line से आता है।
और single stage trans, transistor amplifier circuit and C configuration, ये ठीक है, ये सब है, you can take screenshot. अब बात करते हैं मल्टी स्टेज ट्रांजिस्टर की। तो मल्टी स्टेज में है need of multi stage transistor, ये सब RC couple two stage multi loading effect in multi stage amplifier, ये सब है। तो इससे क्वेश्चंस का चांस उठने का तो कम है, बट स्टिल ये सिलेबस है, इससे क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि UPPCL unexpected हो रहा है आजकल। फिर FET से क्वेश्चन आता है, construction operation characteristics, N channel, P channel, J F A T, J F A T as an amplifier. फिर मॉसफेट है and comparison between B J T, J F T, J F E T and MOSFET, ये इंपॉर्टेंट है कंपैरिजन बिटवीन ये ना। फिर बात करते हैं डिजिटल की, तो नंबर सिस्टम पता ही है, डेसिमल, बाइनरी, ऑक्टल, ये सब है ना, और वंस कॉम्प्लीमेंट, टूज कॉम्प्लीमेंट, हाँ यहाँ से क्वेश्चन आता है वंस कॉम्प्लीमेंट, टूज कॉम्प्लीमेंट से। और फिर गेट्स की बात करें तो और, and, and, nor, XOR, exclusive and gate, ये सब। बुलियन एल्जेब्रा में डी मॉर्गन थ्योरम्स वगैरह ये सब हैं। के मैप आ जाता है। कॉम्बिनेशनल सर्किट में half adder, full adder, encoder, decoder, mux, demux, multiple, ये सब ना। डिस्प्ले डायोड में L E D, L C D, seven segment display है। फिर फ्लिप फ्लॉप से भी आजकल एक दो क्वेश्चन आ रहा है, J and J K flip flop, R S D, J K ही इंपॉर्टेंट है वैसे तो, बट स्टिल ये फ्लिप फ्लॉप्स हैं। Introduction of shift register counter, A D A converter, ये सब, सेमीकंडक्टर मेमोरीज ना, रैम, रोम, ई प्रोम, ये सब। अब बात करते हैं electrical इंस्ट्रूमेंटेशन एंड मेजरमेंट की, तो concept of measurement and instrument ये हो गया। उसके बाद concept of measurement of electrical quantities and instrument for their measurement, source of error, error important है। Type of electrical measuring instrument, indicating, integrating, recording these, and essential of indicating instrument, deflecting, controlling and damping torque. अब है ammeter, voltmeter, so moving coil and moving iron type, concept of ammeter, voltmeter and difference between them, construction and working principle of moving iron and moving coil instrument, merits and demerits, source of error and application of these instrument. फिर है वाट मीटर, डायनामो टाइप, तो इसमें कंस्ट्रक्शन, वर्किंग, मेरिट, डीमेरिट है ना, डिजिटल वाट मीटर, ये सब। एनर्जी मीटर, इसका इंस्ट्रक्शन, इसके एरर क्या है इसमें, ठीक है, ये सब है, क्रीपिंग वगैरह एरर जो है आता है इसमें। फिर है मिसलेनियस मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, जिसमें पढ़ सकते हैं आप earth tester, megger, multimeter, frequency meter, single phase power factor, ये सब। इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर, सीटी, पीटी, इनके बारे में, इनकी वर्किंग, इनका एप्लीकेशन। फिर है इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट में C R O and digital multimeter, C R O is most important. L C R, study of L C R meter and their application. Power measurement in three phase circuit by two watt meter method, इससे आता है unbalance and simple problem, three watt meter method. फिर बात करते हैं ट्रांसड्यूसर की, तो types of transducer, basic concept of pressure measurement, flow and level measurement, displacement measurement using transducer, transducer से एक दो क्वेश्चन आता है। मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर है। फिर है स्मार्ट मीटरिंग सिस्टम, ये तो इससे तो क्वेश्चन आना इतना आसान नहीं है, मतलब आ सकता है बट बहुत कम चांस है। फिर है electrical and electronics engineering material, हाँ इससे क्वेश्चन आ रहे हैं आजकल। तो क्लासिफिकेशन इनका, कंडक्टिंग मटेरियल्स, ठीक है, और इसके बाद इसमें है कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, register resistance and factor affecting it such alloying and temperature. फिर है कॉपर के बारे में, जनरल प्रॉपर्टीज़, रेजिस्टिविटी, कोरोजन वगैरह ये सब। फिर एल्यूमिनियम, स्टील, ठीक है, और low resistivity copper alloy, high resistivity copper alloy, ठीक है, एंड सुपर कंडक्टर से इंपॉर्टेंट है, सुपर कंडक्टर एंड एप्लीकेशन। फिर है review of semiconductor materials, semiconductor materials के बारे में। फिर है इंसुलेटिंग मटेरियल्स इंपॉर्टेंट है, इनका volume, resistivity, surface resistance, dielectric loss, dielectric strength and dielectric constant, ये सब है इसमें। फिर है फिजिकल प्रॉपर्टीज़, ठीक है, थर्मल प्रॉपर्टीज़ हैं इनकी, और केमिकल प्रॉपर्टीज़, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ये हैं। इंसुलेटिंग मटेरियल्स ये इंपॉर्टेंट है, plastic definition and classification, mica, mica products, asbestos, ceramic material, glass, cotton, silk, jute, paper, rubber, bitumens, ये सब, PVC. So these are important. And now we will move and then फिर है हमारा मैग्नेटिक मटेरियल्स में बात करते हैं तो फेरी, फेरो, ये सब, di para, di magnetic, paramagnetic, ठीक है, nickel iron alloy, special materials, ठीक है, मटेरियल फॉर electrical मशीन्स, तो इनसे भी आ जाता है। अब हम फॉरवर्ड करेंगे electrical मशीन्स वन पे। Electrical मशीन्स वन में है elementary concept of an electrical machine, comparison of generator motor, general generalise theory of electrical machine. DC machine की बात करते हैं, main constructional feature, type of armature winding, function and the commutator of for motor and generating action, factor determining induced EMF, factor determining the electromagnetic torque, इसमें various type of DC generator, shunt, series, compound, significance of back EMF and the relation between back EMF terminal voltage. फिर आर्मेचर रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, मेथड इंप्रूविंग कम्यूटेशन। फिर है performance and characteristics of different type of DC motor, speed control of DC shunt series motor, need of starter three point DC shunt and four point starter, electric braking, braking से क्वेश्चन आ रहा है, application of DC motor, fault in DC machine and their retros retrospective and फिर है loss in DC machine, determine loss by Swinburne test, ये इंपॉर्टेंट टेस्ट है, rating and specification of DC machine. फिर है सिंगल फेज ट्रांसफार्मर की बात करते हैं तो इसमें इंट्रोडक्शन इसका सिंगल फेज ट्रांसफार्मर का, और इंट्रोडक्शन के बाद constructional feature, working, EMF equation, no load transformer, no load, ठीक है, इसके बाद mutual leakage flux, leakage reactance, transformer no load, voltage drop and इस फेजर डायग्राम। फिर है इसमें relation between induced EMF, terminal voltage, ठीक है, losses in transformer important, O C open circuit and short circuit test ये भी इंपॉर्टेंट है, maximum efficiency, auto transformer construction and working, Then differential type of transformer including dry type transformer, rating and specification of single phase transformer. Then we will talk about three phase transformer, which is a type of three phase transformer, delta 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 star star delta, कहाँ कहाँ कौन सा यूज़ किया जाता है। On load tap changer, difference between power and distribution transformer, इनसे क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। Construction, Buchholz relay, tap changer, ये सब ब्रीफ आइडिया उनके बारे में। तो ये था थ्री फेज ट्रांसफार्मर। अब बात करेंगे cooling trans cooling of transformer and rating and specification. फिर electrical मशीन टू की बात करें तो इसमें थ्री फेज इंडक्शन मोटर आ जाएगी और इसमें है production of rotating magnetic field, ये सब, salient feature of squirrel cage and three phase and slip ring, ठीक है, principal operation slip ring and specification इसका, रोटर रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस, ईएमएफ, ठीक है, relation between rotor copper loss, slip and rotor input power, flow power flow diagram, factor determining the torque, starting of three phase induction motor, DOL star delta auto transformer, इससे ट्रांसफार्मर एंड डबल केज जो मोटर होती है वो। देन है cause of low power factor and of induction motor, testing of three phase, ये ना method of speed control of induction motor, harmonics and ये सब, specification and rating of induction motor. फिर है सिंगल फेज इंडक्शन मोटर, तो इसमें है single phase induction motor construction और ये कितने टाइप्स की होती हैं ये भी है, ठीक है। डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी, तो ये है स्प्लिट फेज वाली मोटर है एक तो हमारी split phase induction motor, capacitance start capacitor run motor है, shaded pole motor, alternating current series, universal motor, ठीक है, single phase synchronous motor, reluctance motor, hysteresis motor. फिर है सिंक्रोनस मशीन, तो इसमें इसका कंस्ट्रक्शन फीचर ये सब, generation of three phase EMF, then है equivalent circuit diagram, synchronous machine, span factor, armature reaction at unity lag and lead power factor से रिलेशन इसका, operation of single synchronous machine in independently supplying a load, ठीक है, और वी कर्व इसमें इंपॉर्टेंट है, operation of synchronous machine as motor, its starting method, concept and cause of hunting, hunting इसमें, and application of synchronous machine कहाँ पे यूज़ की जाती है ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। अब बात करते हैं हम स्पेशल पर्पस मशीन की, तो इसमें स्टेपर मोटर जिसे क्वेश्चन पूछा जाता है, सर्वो मोटर, सबमर्सिबल मोटर, ये सब है। अब बात करते हैं कंट्रोल ऑफ electrical मशीन, तो control component, fuse, combination of fuse with units, MCB, solenoid type, clapper type, contactors, ठीक है, टाइमिंग रिलेज, पुश बटन, ये सब है इससे रिलेटेड, ये देख सकते हैं आप। तो लिमिटिंग स्विच, तो ये कंट्रोल कंपोनेंट है। फिर इसमें float switch, rectifier, reactors, capacitor, ये सब है। एसी कंट्रोल सर्किट है, कंट्रोल ऑफ सिंक्रोनस मोटर है, ठीक है, प्लगिंग वगैरह, डायनामिक ब्रेकिंग, ये सब इसमें पढ़ना है। इससे क्वेश्चन ज़्यादा तो नहीं है बट हाँ एक दो क्वेश्चन रेज हो सकता है। फिर control of single phase motor, industrial control and trouble shooting in control circuit, ये देख सकते हैं आप।
ठीक है ना। इसके बाद आएगा हमारा पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, तो इसमें तो introduction of S C R, S C R important topic है। इसका construction, working, V I characteristic, S C R की स्पेसिफिकेशन, टू ट्रांजिस्टर एनालॉजी, ठीक है, एनालॉगी, ये सब है। और फिर डायक ट्रायक तो है ही, एंड यू जे टी, ठीक है, and series parallel of thyristor, ये सब है। कम्यूटेशन थायरिस्टर ये इंपॉर्टेंट है, D V by D V by D T and D I by D T protection, ये भी है। फिर है कंट्रोल रेक्टिफायर, इसमें इससे क्वेश्चन तो एक ही आएगा, बट ये सिलेबस काफ़ी वास्ट है तो अपने रिस्क पे पढ़ना है आपको। Single phase, half wave control, क्योंकि इसकी थ्योरी एंड ये काफ़ी डीप है, लेकिन क्वेश्चन एक दो ही आएगा, सो देख सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग। फिर है thyristor control of electrical drives, ये सब है इसमें, जो कि पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का पोर्शन है, ठीक है, काफ़ी सिलेबस है ये। फिर है electrical ड्राइंग एंड डिज़ाइन, तो ड्राइंग में आपका आएगा सिंबल्स इंपॉर्टेंट है, वायरिंग, वायरिंग डायग्राम है, ठीक है, and types of wiring, go down wiring, staircase, ये सब, panel distribution board, M C B, E L C B, ये bush bar, kit kat fuse, pin type, shackle type insulator, ठीक है, बोबिन ऑफ स्मॉल ट्रांसफार्मर, ये सब है ड्राइंग का syllabus. Introduction to estimating and costing, इससे आप देख सकते हैं क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आएगा, बट ड्राइंग इंपॉर्टेंट है मेरे अकॉर्डिंग, एस्टिमेटिंग इतना नहीं है। फिर ये है टाइप्स ऑफ वायरिंग, ये इंपॉर्टेंट है, cleat, batten, casing, capping, conduit, इससे क्वेश्चन आ रहा है, आ, ये सब है। फिर preparation of tender document, tender से तो ये क्वेश्चन आया है कई बार, तो इतना ज़्यादा नहीं है, ठीक है। अब है electrical design drawing estimating to, तो इसमें D O L starting stating, ये three phase induction motor getting supply from selected feeder, ये सब इनकी डिज़ाइन वगैरह, ठीक है। तो ये है इसमें two speed control of three phase induction motor, मतलब एसी की मोटर का कंट्रोल आ गया। अर्थिंग इंपॉर्टेंट है, concept and purpose of earthing, different type of earthing, pipe and plate earthing, pipe and plate से क्वेश्चन आए थे। Method of reducing earth resistance, line diagram of ग्यारह के वी, तैंतीस के वी, छियासठ के वी, एक सौ बत्तीस के we sub station, schematic diagram है, ठीक है, ये सब है इससे related. Estimating of power wiring, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, डेप्थ में पढ़ना चाहते हैं तो। फिर है एनर्जी कंजर्वेशन में बात करते हैं, basic of energy, global fuel service, ठीक है, ये सब है इसमें एनर्जी कंजर्वेशन से, इससे भी एक दो ही क्वेश्चन आएगा हार्डली। फिर है electrical supply system and motors, ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं इसका सिलेबस ये वाला, energy efficiency in electrical utilities, तो ये इससे इतना नहीं आएगा, बट ये ओवरऑल सिलेबस, क्योंकि detail syllabus we are providing, that's why ये हमने लिया है जनरल। इसमें ना रूम एसी से रेफ्रिजरेटर, इनसे क्वेश्चन आ सकता है, रूम एसी, एसी से क्वेश्चन आता है कई बार, और रेफ्रिजरेटर उससे। अब बात करते हैं पावर इंजीनियरिंग की, तो पावर जनरेशन में तो यही है, सारे पावर प्लांट्स का डीप स्टडी है, और वो जो है लोड फैक्टर और आपका डाइवर्सिटी फैक्टर, ये वाले फैक्टर्स पढ़ना है, है ना। और ये डिटेल में है कि हाइड्रो में क्या पढ़ना है, मैं बोलूँगा कुछ नहीं छोड़ना, सारा पढ़ना है, हाइड्रो, थर्मल, न्यूक्लियर, इनके बारे में ऑल अबाउट, ठीक है। Then है Economics of power generation, non conventional source of energy भी इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं transmission distribution of electrical power, इसमें लेआउट ट्रांसमिशन सिस्टम है, layout of transmission system, selection of voltage of S T L T line, ये सब, comparison of different system A C and D C, ठीक है, मैकेनिकल फेलियर, सैग, सैग हो गया, कोरोना हो गया है, वो वाला कोरोना नहीं, <laughs> कोरोना electrical कोरोना, ठीक है, एंड uh, ये सबसे रिलेटेड इसमें पूछना है, स्किन इफेक्ट, फेरेंटी इफेक्ट, ये सब इसमें आएगा, है ना, ट्रांसमिशन लॉस, कैल्विन्स लॉ, ये है। डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में फीडर और वो सब, फीडर, सर्विस मेन और डिस्ट्रीब्यूटर, इनके बारे में, लॉसेज इन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। फिर सब स्टेशन के बारे में पढ़ना है, पावर फैक्टर कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, ये सब चीज़ें, ठीक है। और बात करते हैं स्विच गियर प्रोटेक्शन की, तो इसमें fuse, relays, circuit breakers and different types of वो हैं, टाइप्स ऑफ फ्यूज़ अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, ये सबसे रिलेटेड है। H V fuse, L V fuse, ठीक है, ये सब है। टाइप्स ऑफ सी वीज़ इम्पोर्टेंट है, टाइप्स ऑफ रिलेज। फिर है प्रोटेक्टिव स्कीम में बात करते हैं तो protection of alternator, stator fault, rotor fault, ये सब, ठीक है, मोटर प्रोटेक्शन, ये सब है। प्रोटेक्शन अगेंस्ट ओवर वोल्टेज, ये भी है, इसमें आएगा लाइटिंग अरेस्टर, तो टाइप्स ऑफ लाइटिंग अरेस्टर, इसके बारे में अच्छे से पढ़ना है क्योंकि एल ए से क्वेश्चन आ रहे हैं। फिर है renewable source of energy, types different type of station पता है, renewable source of energy, solar energy, biogas, thermal, इनसे भी कई बार एक दो क्वेश्चन आ ही रहा है। यूटिलाइजेशन ऑफ electrical एनर्जी, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें इल्यूमिनेशन है जिसमें कि सारी फ्लक्स की luminous flux, solid angle, intensity, luminous efficiency, ये सब है। स्पेस हाइट रेशो, ठीक है, calculation of number of light, ये सब है इसमें। Electrical हीटिंग एंड वेल्डिंग पता ही है, रेजिस्टेंस हीटिंग, ठीक है, इंडक्शन हीटिंग, ये इंपॉर्टेंट है। डायलेक्ट्रिक हीटिंग भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये सब है। इलेक्ट्रिकल वेल्डिंग से कुछ एक दो क्वेश्चन आ सकता है। ये डिटेल सिलेबस है यूटिलाइजेशन ऑफ electrical एनर्जी का। इलेक्ट्रोलाइटिक प्रोसेस, वेल्डिंग मेथड, ये सब है इसमें, आप एक एक पॉइंट्स को देख सकते हैं। इलेक्ट्रिकल ट्रैक्शन में आएगा electrical traction, advantage of electrical traction, ये सब, ट्रेन लाइटिंग स्कीम, एक क्वेश्चन आएगा हार्डली। और फिर है इसमें नॉन टेक में रीजनिंग से related series com completion, blood relation, classification, puzzle test, analogy और direction sentence, coding, decoding, logical Venn diagram, paper cutting, figure association, time test, ये है। जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस की बात करें तो geography of India, history, Indian polity, Indian economy, economy and current affairs important है। Person in news, international organisation, games, events, awards, honours, books and authors, science and technology, ये सब है। नेशनल न्यूज़, इंटरनेशनल न्यूज़। फिर हिंदी में संधि एवं संधि विच्छेद, समास, उपसर्ग, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, युग्म शब्द, शुद्धि, वाक्य शुद्धि, वाच्य। सो ये है detailed syllabus. So thanks for watching.